Hello students, welcome to MOS classes, आज हम 7th class Math NCRT के chapter number 5 की exercise 5.1 के question number 9 को solve करेंगे 9th question में हमसे कहा गया students, in the adjoining figure, यहाँ पर हमें ये figure दी गई है और इससे related हमें कुछ questions दिये गए है First part में हमसे पूछा गया students, is angle 1 adjacent to angle 2, हमें इस figure में चेक करना है कि angle 1 और angle 2 adjacent angles हैं या नहीं इस exercise की basic video में हमने आपको समझाया था students, कि 2 angles तभी adjacent angles होते हैं, जब वो 3 properties को satisfy करते हैं अब वो 3 properties क्या होती हैं, यह हम आपको एक diagram के थ्रू समझाते हैं अब यहाँ पर आप देखिए, हम यहाँ पर दो angle आपको बना कर दिखाते हैं, यह rough work में आप कर सकते हैं students यहाँ पर आप देख सकते हैं students, कि हमने यहाँ पर दो angle बनाए हैं, angle 1 and angle 2 और यह दोनों angle, adjacent angles है या नहीं, इसके लिए हमें 3 चीज़ों को check करना पड़ेगा पहला तो यह कि क्या इन दोनों angles का कोई common vertex है, अब देखिए, अगर आप इस angle को check करेंगे तो इसका vertex यहाँ पर है, और अगर आप इस angle को, यानि angle 2 को check करते हैं, तो यह भी इसी point पर बन रहा है देखिए, angle 1 भी इस point पर आ रहा है, और angle 2 भी इस point पर आ रहा है, यानि कि इन दोनों angles का एक common vertex है अब एक property तो यहाँ पर satisfy हो गई, अब आप देखिए, कि यहाँ पर जो angle 1 है, देखिए, उसमें ये दो rays, जिनको हम arms भी कहते हैं, ये दो rays यहाँ पर use होई, और angle 2 को देखिए, ये दो rays यहाँ पर use होई, इन दोनों ही angles में, ये वाली जो ray है, ये common है, ये इस angle में भी आ रही है, और इस angle में भी आ रही है, तो दो adjacent angles की एक property ये भी होती है students, कि इन दोनों angles में, या अगर ये दो adjacent angles हैं, तो इन दोनों में एक common ray होनी चाहिए, या हम इसको ऐसे भी कह सकते हैं, इन दोनों angles में एक common arm होनी चाहिए, और यहाँ पर ये जो ray है, ये जो arm है, ये इन दोनों ही एंगल्स में common है, एड़ेसेंट एंगल्स की तीसरी property ये होती है students, कि जो non-common आम होती है इन दोनों एंगल्स में, देखें ये वर्ली आम तो common आम है, लेकिन ये वर्ली आम और ये वर्ली आम, ये दोनों non-common आम्स है, तो जो non common arms होती है, adjacent angles की, वो common arm की अलगड़क side पर होनी चायए, अब इस angle की ये वजी जो non common arm है, ये देखे ये इस common arm के इस side में है, और इस angle की second angle की, जो ये non common arm है, ये इस common arm के दूसरी side पर है, यानि कि ये दोनों angles, adjacent angles की तीनों properties को satisfy कर रहे हैं तो ये दोनों angles क्या है, adjacent angles है यानि कि इन दोनों angles का एक common point भी है इन दोनों angles की एक common arm भी है और इन दोनों angles की जो non common arms हैं वो common arm के अलग अलग side पर है इसलिए ये दोनों angles, adjacent angles है अब हम इस figure में देखेंगे students कि angle 1 और angle 2 adjacent angles की तीनों properties को satisfy कर रहे हैं या नहीं अब देखिए angle 1 भी इस point पर बन रहा है और angle 2 भी इस point पर बन रहा है यानि इन दोनों angles का ये common vertex है तो एक property तो satisfy हो गई अब आप देख सकते है students कि जो angle 1 है देखें ये angle 1 है इसमें ये जो arm है OC और यहाँ पर आप angle 2 देख सकते हैं ये जो angle 2 है इसमें भी यही arm OC आ रही है यानि इन दोनों ही angles में जो OC arm है वो common है और adjacent angle के दूसरी property यही होती है कि दोनों angles की एक common arm होनी चाहिए तो यहाँ पर दूसरी property भी satisfy हो गई और adjacent angle की तीसरी property होती है students कि इन दोनों angles की जो non common arms होती है वो common arm की अलग़ग side में होनी चाहिए अब देखिए angle 1 की यह वली जो arm है यह non common arm है तो यह इस common arm के इस side में है और angle 2 की यह वली जो arm है यह non common arm है और यह non common arm इस common arm के इस side में है तो adjacent angle की तीसरी property भी satisfy हो गई अब क्योंकि angle 1 और angle 2 ने adjacent angles की तीनों properties को satisfy कर दिया है तो हम कह सकते हैं कि angle 1 और angle 2 adjacent angles हैं तो यहाँ पर हम लिखेंगे yes कि angle 1 और angle 2 adjacent angles हैं second part में हमसे पूछा गया students is angle AOC adjacent to angle AOE यानि कि हमें यह बताना है students कि इस figure में angle AOC यानि कि यह वला angle, angle AOC और कुछ नहीं है बलकि angle 1 ही है क्या यह angle और angle AOE यानि कि यह complete angle क्या यह दोनों angles adjacent angles हैं या नहीं अब ध्यान से समझेगा students पहला angle जो यहाँ पर हमें कहा गया है वो है angle AOC और दूसरा angle है angle AOE देखिए angle AOC वो तो यहाँ पर है angle 1 ही angle AOC है और दूसरा angle है angle AOE देखिए angle AOE यानि कि यहाँ से यहाँ तक ही है complete angle ठीक है students अब हम चेक करेंगे students कि angle AOC और angle AOE यह दोनों angles adjacent angles की तीनों properties को satisfy कर रहे हैं या नहीं तो पहली property तो यह होती है adjacent angles की कि उन दोनों का एक common vertex होना चाहिए अब देखिए angle AOC भी O point पर बन रहा है और angle AOE यानि यहाँ से रेकर यहाँ तक यह complete angle यह भी O point पर बन रहा है यानि कि इन दोनों का एक common vertex है तो एक property तो इन्होंने satisfy कर दी अब दूसरी property यह होती है students के adjacent angles में common side भी होनी चाहिए अब देखिए AOC में AO ray आ रही है और AOE angle में भी AO ray आ रही है यानि इन दोनों में common ray है जिसको हम common arm भी कह सकते हैं और वो common ray है AO जिसको आप AO भी कह सकते हो और OA भी कह सकते हो तो angle AOC और angle AOE ने दूसरी property भी satisfy कर दी adjacent angles की अब हम तीसरी property देखते हैं adjacent angles की तीसरी property यह होती है students कि जो non common arms होती है इन दोनों angles की वो common आम के अलगलग side पे होनी चाहिए अब इन दोनों angles की common आम तो यह रही AO अब यह देखिए यह जो angle AOC है इसकी जो non common आम है वो है OC और angle AOE को देखिए इसकी जो non common आम है वो है OE अब यह जो दोनों non common arms है यह इस common आम की अलगलग side में नहीं है बलकि यह दोनों ही non common arms इस common आम की एक ही side पर है इस जो तीसरी property है adjacent angles की वो यहाँ पर satisfy नहीं होई तो हम कह सकते हैं कि angle AOC यानि कि यह वला angle और angle AOE यानि कि complete angle यह दोनों adjacent angles नहीं है तो यहाँ पर हम लिखेंगे no third part में हमसे पूछा गया students do angle COE and angle EOD formal linear pair इसका मतलब यह है students कि क्या angle COE और angle EOD linear pair बना रहे हैं या नहीं इस figure में आप देख सकते हैं students कि angle COE यह वला angle है यानि कि angle 2 और दूसरा angle हमें दिया गया है angle EOD देखिए angle EOD यानि कि यह complete angle अब हमें यह बताना है कि यह वला angle COE और यह वला जो complete angle यह वला है angle EOD यह दोनों मिलकर यानि कि यह वला angle और यह वला angle क्या यह मिलकर linear pair बना रहे हैं या नहीं इस exercise की basic video में हमने आपको समझाया था students कि linear pair एक straight line पर बनता है देखिए यहाँ पर हम आपको यह diagram के तुरू समझाते हैं यह हम यहाँ पर एक rough sketch त्यार कर रहे हैं यह एक straight line है इसके उपर यह जो angle होता है students यह 180 degree का angle होता है और अगर कोई ray इस angle को दो parts में divide करती है तो यब यह दो angles में divide हो जाता है लेकिन अगर आप इन दोनों angles को add करेंगे तो इनका sum 180 degree के equal ही होता है तो यह दोनों angles क्या कहलाते हैं linear pair कहलाते हैं अब इस figure में आप देख सकते है students कि यहाँ पर यह CD line को देखिए CD line यह straight line है और यहाँ पर ध्यान से देखिएगा यह angle COE है यानि क यह इतना angle ठीक है और यहाँ पर अगर आप देखें तो angle EOD यहाँ से यहाँ तक है ठीक है यानि के यहाँ पर जो यह straight line के उपर यह 180 degree का angle बन रहा था इसको कौन सी रे ने काटा इस OE रे ने काटा तो एक angle तो यहाँ पर आगया और यह जो EOD angle है यह यहाँ से यहाँ तक ह अगर आप इस angle को यानि COE angle को और इस angle को यानि के EOD angle को अगर आप add करते हैं तो यह देखें complete वापस से 180 degree angle बन जाता है straight line के उपर यानि के angle COE और angle EOD यह linear pair बना रहे हैं क्योंकि इन दोनों को add करके वापस से 180 degree का यह angle यहाँ straight line पर बन रहा है और यह straight line कौन सी है CD line तो यहाँ पर जैसा कि हमसे पूछा गया था कि क्या angle COE और angle EOD linear pair फॉर्म कर रहे हैं तो हम यहाँ पर लिखेंगे yes यह दोनों linear pair बना रहे हैं फॉर्थ पार्ट में हमसे पूछा गया students are angle BOD and angle DOA supplementary? यहाँ पर हमें यह बताना है students कि angle BOD और angle DOA supplementary angles हैं या नहीं हम जानते हैं students कि दो angles तभी supplementary angles होते हैं जब उन दोनों angles का sum 180 degree के equal होता है तो यहाँ पर हम चेक करेंगे कि इन दोनों angles का sum 180 degree के equal है या नहीं अब यहाँ पर देखें students हमें यह दो angles दिये गए हैं angle BOD को चेक करते हैं यह देखिए angle BOD यानि के angle 4 ही angle BOD है और दूसरा angle क्या है angle DOA देखिए DOA यानि के angle 5 ही angle DOA है अब यहाँ पर हम linear pair का concept यूज़ करेंगे students देखिए यह एक straight line है AB line ठीक है और straight line के उपर यहाँ से लेकर यहाँ तक यह जो angle बनता है students यह 180 degree का angle होता है और अगर इस 180 degree के angle को कोई ray काटती है जैसे यहाँ पर इस 180 degree के angle को किस ray ने काटा OD ray ने काटा तो यह 180 degree angle दो parts में divide हो जाता है और जब हम इन दोनों angles को add करते हैं तो फिर से हमें क्या मिल जाता है 180 degree मिल जाता है तो यह दो angles क्या कहलाते हैं linear pair कहलाते हैं linear pair का जो sum होता है students वो 180 degree के equal होता है तो यहाँ पर यह दो angles कोन से हैं देखिए यह वाला angle है angle BOD जो यहाँ पर हमें दिया गया है और यह angle कोन सा है यह angle है DOA जो कि यहाँ पर हमें दिया गया है यानि कि angle BOD और angle DOA को अगर हम add करते हैं तो यह linear pair बनाते हैं यानि इनका sum 180 degree होता है लेकिन हमें तो यह बताना है कि क्या यह दो angles supplementary angles है या नहीं तो अभी अभी हमने क्या prove कि है students अभी हमने यह बताया कि यह दोनो angles linear pair बना रहे यानि इन दोनों angles का sum 180 degree है अब अगर इन दो angles का sum 180 degree के equal है तो यह दोनों angles supplementary angles भी होंगे क्योंकि दो supplementary angles का sum 180 degree के equal होता है तो यहाँ पर answer में हम लिखेंगे yes यानि के angle BOD और angle DOA supplementary angles हैं क्योंकि इन दोनों angles का sum 180 degree के equal है और इन दोनों angles को supplementary show करने के लिए यानि इन दोनों angles का sum 180 degree के equal दिखाने के लिए हमने यहाँ पर linear pair के concept को use किया है फिफ्थ पार्ट में हमसे पूछा गया students इस पार्ट में हमें यह बताना है कि एंगल 1 और एंगल 4 वर्टिकली एपोजिट एंगल्स हैं या नहीं अब हम देखेंगे कि वर्टिकली एपोजिट एंगल्स क्या होते हैं ध्यान से देखेंगा students जब दो lines एक दूसरे को किसी एक point पर intersect करती हैं तो यहाँ पर देखेंगे यह एंगल्स और यह एंगल्स यह वर्टिकली एपोजिट एंगल्स होंगे और आपस में equal भी होंगे ऐसे ही यह एंगल्स और यह एंगल्स यह दोनों एंगल्स भी वर्टिकली एपोजिट एंगल्स होंगे और आपस में equal भी होंगे अब यहाँ पर ध्यान से देखेंगे यहाँ पर एक line आपको नजर आ रही है AB line और दूसरी line है CD line और यह दोनों lines एक दूसरे को O point पर intersect कर रही है अब आप easily check कर सकते हैं कि angle 1 और angle 4 यह दोनों ही vertically opposite angles हैं तो यहाँ पर हम लिखेंगे yes angle 1 and angle 4 यह दोनों ही vertically opposite angles हैं sixth part में हमसे पूछा गया students what is the vertically opposite angle of angle 5 यानि कि हमें यह बताना है कि इस figure में angle 5 का vertically opposite angle कौन सा है इस figure में आप देख सकते हैं students कि AB line और CD line एक दूसरे को O point पर काट रहे हैं तो आप simply check कर सकते हैं कि angle 5 देखें यहाँ से यहाँ तक है तो इसके vertically opposite angle कौन सा होगा इसके vertically opposite angle यहाँ से यहाँ तक होगा और यह जो angle है जो कि angle 5 के vertically opposite है यह कितने पार्ट में बटा हुआ है दो पार्ट में बटा हुआ है angle 2 और angle 3 में तो अगर हमें angle 5 का vertically opposite angle बताना है तो हमें यहाँ से यहाँ तक यह angle बताना होगा और यह sum करके आएगा यह add करके आएगा इन दोनो angles को तो यहाँ पर हम answer में लिखेंगे vertically opposite angle of angle 5 is angle 2 plus angle 3 यानि के angle 5 का जो vertically opposite angle है वो angle 2 और angle 3 के sum के equal है I hope students आपको हमारा यह वीडियो पसंद आया होगा अगर आपको हमारा यह वीडियो पसंद आया है तो इससे like, share और subscribe कीजिए Thank you